नमस्कार, मैं Suhil Mohapatra. आज एक ऐसा खिलाड़ी की बात करते हैं जो क्रिकेटर के रूप में नाम कमाया और महाराजा के रूप में एक अच्छा शासक बना। टेनिस खिलाड़ी बनना चाहता था लेकिन क्रिकेटर बन गया। जन्म भारत में हुआ लेकिन क्रिकेट इंग्लैंड के लिए खेला। इस खिलाड़ी को भारतीय क्रिकेट का जनक माना जाता है। जिस खिलाड़ी की बात मैं कर रहा हूं उनका नाम रणजीत सिंह है। रणजीत सिंह जी का जन्म 10 सितंबर 1872 को गुजरात के नवानगर में हुआ था। रणजीत सिंह जी के जन्म के पांच साल बाद यानी 1877 में टेस्ट क्रिकेट का शुरुआत हुई। बचपन में रणजीत सिंह जी का क्रिकेट के प्रति कोई रुचि नहीं था, बल्कि वो एक टेनिस खिलाड़ी बनना चाहते थे। लेकिन पढ़ाई करने के लिए जब वो इंग्लैंड गए तो क्रिकेट के प्रति उनका प्यार बढ़ता गया। उस वक्त इंग्लैंड में टेनिस से ज़्यादा क्रिकेट खेला जाता था। उस वक्त इंग्लैंड के ससेक्स क्लब काफ़ी नामी क्लब था। ग्रेजुएशन के बाद रणजीत सिंह ने ससेक्स के लिए क्रिकेट खेलना शुरू किए और अच्छा प्रदर्शन करने लगे। प्रथम श्रेणी क्रिकेट में रणजीत सिंह जी का काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड है। रणजीत सिंह जी ने 307 प्रथम श्रेणी मैच खेलते हुए करीब छप्पन के औसत से चौबीस हजार छह सौ बयानवे रन बनाए हैं, जिसमें बहत्तर शतक और 109 अर्धशतक शामिल है। रणजीत सिंह ने ससेक्स के लिए चार साल तक कप्तानी भी किए। वो भारत के पहले क्रिकेट खिलाड़ी थे जिन्होंने इंग्लैंड की तरफ से अपना क्रिकेट कैरियर शुरू किया। उस वक्त भारत में अंग्रेजों का शासन था और रणजीत सिंह का इंग्लैंड टीम में चयन हुआ था। रणजीत सिंह के इंग्लैंड टीम में चयन को लेकर काफी विवाद भी हुआ था। रणजीत सिंह जी का जब अठारह सौ छियानवे में इंग्लैंड टीम में चयन हुआ तब लॉर्ड हारिस इस चयन के खिलाफ थे। उनका कहना था कि रणजीत जी का जन्म इंग्लैंड में नहीं बल्कि भारत में हुआ है, तो इंग्लैंड टीम में उनका चयन नहीं होना चाहिए। लेकिन फिर भी ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ रणजीत सिंह जी का चयन हुआ। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेले गए पहले टेस्ट मैच में रणजीत सिंह जी को मौका नहीं मिला था, लेकिन मैनचेस्टर में खेले गए दूसरे टेस्ट मैच में उन्हें मौका मिला। अपने कैरियर के पहले ही मैच में रणजीत सिंह जी ने शानदार प्रदर्शन किए। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ अपनी पहली पारी में रणजीत सिंह जी ने इंग्लैंड के तरफ से बासठ रन बनाए थे। दूसरे पारी में रणजीत सिंह जी ने शानदार प्रदर्शन किए। जब इंग्लैंड के दूसरे बल्लेबाज एक के बाद एक पैवेलियन लौट रहे थे, वही रणजीत सिंह जी एक छोर संभाल रखे थे। रणजीत सिंह जी तेज खेलते हुए तेईस चौके की मदद से एक सौ चौवन रन पर नॉट आउट थे और दुनिया के पहले खिलाड़ी बन गए जिन्हें अपने पहले टेस्ट मैच में पहली पारी में अर्धशतक और दूसरे पारी में शतक मारने का गौरव हासिल हुआ। सिर्फ इतना ही नहीं, रणजीत सिंह जी टेस्ट क्रिकेट के पहले खिलाड़ी थे जो अपने कैरियर के पहले टेस्ट मैच में शतक ठोकते हुए नॉट आउट रहे। अगर अपने पहले मैच में शतक मारने की बात की जाए तो ये रिकॉर्ड विलियम्स ग्रेस के नाम है। ग्रेस ने पहले खिलाड़ी के रूप में अपने कैरियर का पहला टेस्ट मैच में शतक ठोकते हुए रिकॉर्ड कायम किया था, लेकिन इस मैच में ग्रेस एक सौ बावन रन बनाकर आउट हो गए थे। रणजीत सिंह जी पहले खिलाड़ी थे जिन्होंने मैनचेस्टर के ओल्ड ट्रैफर्ड मैदान पर 150 से भी ज़्यादा रन बनाए।
रणजीत सिंह जी ने अपने क्रिकेट कैरियर का पहला और आखिरी मैच ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ और मैनचेस्टर के ओल्ड ट्रैफर्ड मैदान पर खेला। आखिर मैच में रणजीत सिंह जी कुछ खास नहीं कर पाए थे। इस मैच में रणजीत सिंह जी कुल मिलाकर सिर्फ छह रन बना पाए थे। 1904 में रणजीत सिंह जी भारत वापस आ गए। रणजीत सिंह जी का क्रिकेट के प्रति इतना प्यार था कि 48 साल की उम्र में वो प्रथम श्रेणी क्रिकेट खेलना चाहते थे। 1907 में रणजीत नवानगर के महाराजा बने। एक अच्छे क्रिकेटर के तरह वो एक अच्छा शासक भी थे। 1934 में रणजीत सिंह जी के नाम पर भारत में रणजी ट्रॉफी शुरू हुई। रणजीत सिंह जी भारत के पहले क्रिकेट खिलाड़ी थे जिन्हें अंतर्राष्ट्रीय मैचों में मौका मिला था। रणजीत सिंह जी को भारतीय क्रिकेट का जन्मदाता माना जाता है। आज के लिए इतना ही। नमस्कार।